Hello and welcome back to my channel let's learn with me. आज की वीडियो में हम देखेंगे बच्चों को फोर लाइन कॉपी में स्मॉल लेटर लिखना कैसे सिखाएं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दीजिएगा। इससे मेरे आने वाले सभी नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाया करेगी। तो शुरू करते हैं वीडियो। जैसा कि आप देख सकते हैं, अल्फ़ाबेट के कैपिटल लेटर्स फोर लाइन कॉपी में ऊपर की थ्री लाइंस में लिखे जाते हैं सारे लेटर्स। जैसे ए है, देखिए ऊपर से वन टू थ्री, इन्हीं थ्री लाइंस में लिखे जाते हैं। लेकिन स्मॉल लेटर्स के जो लेटर होते हैं वो कुछ लेटर्स ऐसे होते हैं जो बीच वाली लाइन में लिखे जाते हैं, कुछ लेटर्स ऐसे होते हैं जो ऊपर से इन तीन लाइनों में लिखे जाते हैं और कुछ लेटर्स ऐसे होते हैं जो बीच वाली लाइन से स्टार्ट होके नीचे की ओर जाते हैं। इसलिए ज़रूरी है कि बच्चों की प्रैक्टिस फोर लाइन कॉपी में कराई जाए। Nursery क्लास से लेकर के सेकेंड या थर्ड क्लास तक के बच्चों को इसी तरह की कॉपी में लिखाया जाता है। इसके बाद बच्चों को सिंगल लाइन वाली कॉपी दी जाती है। तब तक बच्चों की अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है कैपिटल लेटर के साथ में स्मॉल लेटर को असेंबल करके लिखने की। स्मॉल लेटर बच्चों को सिखाने के लिए आपको क्या करना है, कैपिटल लेटर को ऐड करते हुए स्मॉल लेटर सिखाएं और साथ में उसकी पिक्चर भी ज़रूर ऐड करें। इससे आपको कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर अलग-अलग नहीं बताना पड़ेगा, साथ में ही बच्चा तीनों चीज़ों को रिलेट करता हुआ सीखेगा। जैसे capital A, small A, apple. इसके बाद आप बच्चों को ट्रेस करने के लिए दीजिए इस तरीके से, और एक साथ बहुत सारे लेटर नहीं सिखाने हैं, वन बाय वन करके सिखाइए। जैसे यहाँ पर ए दे दिया आपने, तो जब तक बच्चे को ए बनाने नहीं आ जाता आप उसको नेक्स्ट लेटर मत सिखाएं। जब बच्चे को ए बनाना आ जाए इसके बाद उसे नेक्स्ट लेटर सिखाएं बी। यहाँ पर देखिए कैपिटल बी के साथ में स्मॉल बी और साथ में उसकी पिक्चर बनी हुई है बी फॉर बॉल। तो बच्चा साथ में ही रिलेट करके तीनों चीज़ों को सीख जाएगा और साथ में लिखना सीख जाएगा। तो इस तरीके से आप बच्चों को स्टार्ट करें स्मॉल लेटर सिखाना। और अगर आपके बच्चे को ज़्यादा दिक्कत आती है फॉर्मेट करने में तो आप उसे प्लेन पेपर पर डॉट लगा के ट्रेसिंग करने की प्रैक्टिस करवा सकते हैं। इससे, इससे क्या होगा कि बच्चे को लेटर का फॉर्मेशन समझ में आ जाएगा, फिर वो इस कॉपी पे आराम से लिख लेगा। तो चलिए देखते हैं स्मॉल लेटर कैसे फॉर्मेट होते हैं। सबसे पहले है ए। ए के लिए क्या करना है, एक कर्व जैसे हम सी बनाते हैं, लेकिन बीच वाली लाइन में, और इसके साथ में एक छोटी सी स्टैंडिंग लाइन, हल्का सा कर्व लेके, ये हो गया ए। बी के लिए एक स्टैंडिंग लाइन और साथ में एक छोटा सा इन्वर्टेड कर्व। इसी तरीके से सी है, ये कैपिटल लेटर के जैसा ही बनता है लेकिन बीच वाली लाइन में बनेगा। फिर डी के लिए एक स्टैंडिंग लाइन और एक कर्व बीच की लाइन में। इसी तरीके से ई, ई के लिए एक कर्व जैसे सी बनाया था और यहाँ पर इसको ऊपर से थोड़ा सा फोल्ड कर देंगे, ये हो गया ई। एफ बनाने के लिए एक स्टैंडिंग लाइन और इसको ऊपर से थोड़ा सा कर्व ले लेंगे और यहाँ पर छोटी सी स्लीपिंग लाइन, ये हो गया एफ। जी के लिए एक छोटा सा कर्व सी जैसे बनाते हैं और इसके साथ में स्टैंडिंग लाइन और फिर इसको यहाँ पर थोड़ा सा ऊपर की ओर घुमा देंगे। एच बनाने के लिए एक स्टैंडिंग लाइन और एक डाउन कर्व यहाँ से, एच हो गया। आई बनाने के लिए एक छोटी सी स्टैंडिंग लाइन, हल्का सा नीचे कर्व लेकर और यहाँ पर एक डॉट। इसी तरीके से जे बनाने के लिए एक स्टैंडिंग लाइन और फिर इसे अप कर्व थोड़ा सा घुमा लेंगे ऊपर की तरफ और यहाँ पर एक डॉट, ये हो गया जे। के बनाने के लिए एक स्टैंडिंग लाइन और फिर यहाँ पर आप टू डॉट लगा करके दे दीजिए बच्चे को इस तरीके से स्लांट, छोटे छोटे टू स्लांट लाइन। एल बनाने के लिए सीधा एक स्टैंडिंग लाइन। फिर है एम के लिए इस तरीके से एक छोटा सा कर्व, फिर डाउन कर्व और एक और डाउन कर्व, एम हो गया। एन के लिए एक छोटी सी यहाँ पे लाइन कर्व, हल्की सी कर्व लाइन है और एक डाउन कर्व, एन। ओ एक छोटा सा सर्कल बीच वाली लाइन में। पी जैसे कैपिटल लेटर का पी बनता है वैसे ही बनेगा, लेकिन बीच वाली लाइन से स्टार्ट होकर के नीचे की तरफ कुछ इस तरीके से, ये हो गया पी। क्यू बनाने के लिए फिर से एक छोटा सा कर्व जैसे सी बनाते हैं और फिर स्टैंडिंग लाइन और फिर इसको इस तरीके से स्लांट लाइन। आर बनाने के लिए एक छोटी सी स्टैंडिंग लाइन और इसे इस तरीके से उठा के हल्का सा कर्व दे देंगे आर। एस जैसे कैपिटल लेटर में बनता है वैसे ही, लेकिन बीच की लाइन में बनेगा। टी बनाने के लिए एक स्टैंडिंग लाइन और इसे हल्का सा फोल्ड कर देंगे नीचे से और एक छोटी सी स्लीपिंग लाइन यहाँ पर एस टी। फिर यू बनाने के लिए इस तरीके से अप कर्व, ये हो गया यू, वी जैसे उसमें बनता है कैपिटल लेटर में ठीक वैसे ही, लेकिन मिडिल लाइन में बन रहे हैं सारे ये। इसी तरीके से डब्ल्यू मिडिल लाइन में, फिर एक्स बिल्कुल कैपिटल लेटर के जैसे बट मिडिल लाइन में बनेगा ये भी। फिर यहाँ पर वाई कैपिटल लेटर में ऊपर की तीन लाइनों में बनता था और स्मॉल लेटर में नीचे की तीन लाइन में फॉर्मेशन सेम है। इसके बाद जेड बनाने के लिए जैसे हम कैपिटल लेटर में बनाते हैं ठीक वैसे ही, लेकिन यहाँ पर बीच की लाइन में बनाएंगे। तो ये है स्मॉल अल्फ़ाबेट। आई होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और कमेंट करके मुझे बताएं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.